Hello my dear students, आज हम करेंगे Worksheet नंबर 166 जो कि है दिनांक 10 फरवरी 2021 के लिए। आज की Worksheet का सब्जेक्ट है English, जो कि आपकी टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड पर आधारित है। यह Worksheet है class fifth के लिए। यहाँ आप अपना सेक्शन लिख देंगे, यहाँ अपना नाम और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। आज की Worksheet है who will be Ningthou story के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं और Worksheet से पहले ये बॉक्स में दी गई जानकारी को भी पढ़ लेते हैं। Do you know the National Deworming Day is conducted all over India on February 10 every year with the mop up day on February 15. The objective of this day is to eradicate intestinal worms among all preschool and school age children through the platform of schools and Anganwadi centers. The basic aim is to improve the overall health of the children and increase nutritional status, access to education and quality of life. तो बच्चों, 10 फरवरी को कंडक्ट किया जाता है नेशनल डीवॉर्मिंग डे। डीवॉर्मिंग मतलब कीड़ों से मुक्त करना। बच्चों, इस दिन स्कूल के बच्चों को मेडिसिन दी जाती है ताकि इंटेस्टिनल वॉर्म्स को ख़त्म किया जा सके, आंतों में जो कीड़े हो जाते हैं उनको ख़त्म किया जा सके। तो ये होता है 10 फैब को, और मोपअप डे होता है 15 फरवरी को। मतलब जो बच्चे 10 फरवरी को अगर वो मेडिसिन नहीं ले पाते हैं तो मोपअप डे पर उनको दी जाती है। चलिए अब शुरू करते हैं अपनी Worksheet. Good morning students, you must have enjoyed reading the story Who Will Be Ningthou. It is a folk tale taken from the state of Manipur which tells us about the qualities which a good ruler must possess. It is important for rulers to possess certain qualities that will keep the citizens in their kingdom happy and also make them good leaders. तो बच्चों, हमने हु विल बी Ningthou कहानी को पढ़ा। यह कहाँ की लोक कथा है? मणिपुर राज्य की, जिसमें हमने ये भी जाना कि एक राजा में क्या-क्या अच्छे गुण होने चाहिए, क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए, और राजा में अच्छे गुण होना ज़रूरी है ताकि वहाँ के उसके राज्य के लोग खुश रह सकें। तो बच्चों, इसी के आधार पर चैप्टर पर बेस्ड आपके लिए कुछ क्वेश्चंस हैं। तो ए है, read the story Who Will Be Ningthou again and answer the following questions. कहानी को एक बार दोबारा पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें।
Can you identify the little girl shown in the picture? What is her name? क्या आप इस चित्र को देखकर बता सकते हैं कि ये कौन है, किसका चित्र है और इसका क्या नाम है? तो हाँ, हम जानते हैं ये कौन है। हमने कहानी में पढ़ा था, इसका नाम है Sinnathamby. Do you think she is the right person to be the future queen? Give reasons for your answer. क्या आपको लगता है कि सेनेटोम्बी रानी बनने के लिए एकदम सही पर्सन है? क्या ये सही है कि सेनेटोम्बी को वहाँ की रानी बनाया जाए? अगर आपको ऐसा लगता है तो आप उसका कारण भी बताएं कि आपको ऐसा क्यों लगता है। Yes, she is the right person to be future queen. She feels the pain of people, the animals, the birds and the trees. हाँ, ये सही पर्सन है क्वीन बनने के लिए, क्योंकि कैसी थी सेनेटोम्बी? वो ना ही सिर्फ लोगों का दर्द, वो वहाँ के जानवर, पक्षी, पेड़ पौधों, हर किसी के दर्द को समझती थी, सबके अच्छे के लिए सोचती थी, इसीलिए उसी को रानी बनना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, let us imagine that your class teacher needs to select a few representatives from your class for different duties like class monitor, cleanliness monitor, etc. Write down any four qualities you think you should possess to be selected as a representative. तो बच्चों, मान लो कि आपकी जो टीचर है उनको आपकी क्लास में से क्लास मॉनिटर बनाना है, सफाई के लिए एक मॉनिटर बनाना है। तो अगर वो आपको मॉनिटर बनाए तो आपके पास क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए, मतलब एक लीडर को, एक रिप्रेजेंटेटिव को क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए ताकि वो एक अच्छा लीडर बन पाए। तो आपको वो चार क्वालिटीज़ यहाँ लिखनी है और बीच में अपना फ़ोटो लगाना है। तो बच्चों, जैसे एक लीडर को रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए, ज़िम्मेदार होना चाहिए, ऑनेस्ट होना चाहिए, ईमानदार होना चाहिए, कॉन्फिडेंट होना चाहिए, गुड स्पीकर होना चाहिए, उसे अच्छे से अपनी बात कहनी आती हो, पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए उसका, और इम्पार्शियल होना चाहिए, मतलब किसी के साथ भेदभाव ना करे। ऐसा ही एक रिप्रेजेंटेटिव होता है। तो आपको क्या लगता है कौन-कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए, वो चार आप यहाँ लिख देंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, question number C.
Find the words from the story that mean the same as the words listed below. One has been done for you. अब आपको क्या करना है, यहाँ आपको कुछ वर्ड्स दिए गए हैं और आपको स्टोरी में से वो वर्ड्स निकाल कर इनके सामने लिखने हैं जिनका अर्थ इनके समान हो। हिंदी में पढ़े हैं ना समानार्थी शब्द, तो बस आपको उसी तरह करना है। जैसे फर्स्ट है कंपटीशन और हमारी स्टोरी में यूज़ किया गया है इसके लिए शब्द कॉन्टेस्ट, दोनों का ही अर्थ क्या है, प्रतियोगिता। ऐसे ही बच्चों नेक्स्ट है एंथुजियाज्म, इसके लिए आप स्टोरी में से वर्ड निकालेंगे सबके लिए और फिर लिखेंगे। उसके बाद आप वीडियो में से एक बार अपने आंसर चेक भी कर लेंगे। जैसे एंथुजियाज्म का है एक्साइटमेंट, दोनों का ही अर्थ है उत्साह। नेक्स्ट है स्किल्ड, इसके लिए स्टोरी में एक्सपर्ट और फाइन दोनों ही यूज़ किए गए हैं। स्किल्ड, एक्सपर्ट और फाइन का क्या अर्थ है? इनका अर्थ है जो किसी कार्य को करने में एकदम एक्सपर्ट हो, जिसे कोई काम करना एकदम अच्छे से आता हो। जैसे स्टोरी में यूज़ किया गया है फाइन हॉर्समैन, तो एक्सपर्ट का अर्थ हो गया माहिर, किसी काम को करने में एकदम माहिर है, निपुण है। नेक्स्ट बच्चों क्लाइम्ड, इसकी जगह यूज़ किया गया है रोज़, दोनों का ही अर्थ है चढ़ना, उठना ऊपर की तरफ। जैसे रोज़ किसकी सेकंड फॉर्म है, राइज की, राइज, रोज़ और फिर होता है राइजन। इसी तरह क्लाइम्ड भी क्लाइंब की सेकंड फॉर्म है, सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब है। नेक्स्ट बच्चों अनाउंस और डिक्लेयर, दोनों का ही क्या अर्थ है, घोषित करना। नेक्स्ट है वेपन, वेपन का अर्थ होता है हथियार और उसी तरह कहानी में यूज़ किया गया है स्पेयर का, जिसका मतलब है भाला। तो बच्चों ये हैं आपके Worksheet के तीन क्वेश्चन जो आप करेंगे और इसके बाद आप अपनी वर्कबुक का पेज नंबर 146 भी करेंगे English की वर्कबुक से। तो बच्चों आप कीजिए अपनी Worksheet और अपने अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर सेंड कीजिए। Thank you बच्चों, have a nice day and take care.